आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि अपना का विलोम शब्द क्या होता है और इसका अर्थ क्या होता है, और साथ में हम कुछ उदाहरण वाक्यों से भी इसे और अच्छे से समझेंगे। तो सबसे पहले अपना का अर्थ समझते हैं। अपना का अर्थ होता है स्वयं का या खुद का, यानी कि जो चीज़ हमारी खुद की है उसे हम अपनी या अपना कहते हैं। तो अपना का विलोम शब्द यानी कि विपरीतार्थक शब्द होगा पराया, और पराया का अर्थ होता है दूसरों का या विदेशी, यानी किसी दूसरे की कोई चीज़ होती है तो उसे हम पराया कहते हैं। आइए अब हम अपना और पराया को कुछ उदाहरण वाक्यों से समझें। जैसे कि आप कह सकते हैं कि उसने अपनी मेहनत और लगन से अपना व्यवसाय खड़ा किया, या फिर आप कह सकते हैं कि अपना घर सबको बहुत प्यारा होता है। तो इसका उल्टा हो सकता है कि पराया धन चुराना गलत है, या अपने और पराये में भेदभाव नहीं करना चाहिए। तो अपना मतलब जो खुद का और पराया मतलब जो दूसरों का।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।